हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. इस वीडियो में हम देखेंगे कि वैलिडेशन कब रन होता है। सो, उसके लिए हम चलते हैं हमारे बेसिक फॉर्म में और यहाँ पर जो एड्रेस फील्ड है इस पर से मैं कंसोल निकाल देता हूँ, ठीक है। और हमारी जो फ़ोन नंबर फील्ड है यहाँ पे हमको फॉर्म एक्चुअली मिल रहा है। सो मैं यहाँ पर कंसोल लॉग लगाता हूँ। सो सी एल ओ और sorry C O L C L O और टैप करता हूँ तो यहाँ पर मैं लिखूँगा form error, okay, form errors, और यहाँ पर फॉर्म डॉट एरर्स, ओके। तो अब चेक करेंगे कि हमको एरर कहाँ कहाँ मिल रहा है। सो मैं यहाँ पर इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पे जाता हूँ, ओके। इसको एक बार रिफ़्रेश कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फर्स्ट रेंडर पे फॉर्म एरर्स हमको एम्प्टी ऑब्जेक्ट मिल रहा है, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पर कुछ टाइप करता हूँ लेट्स से, तो यहाँ पर हमको फॉर्म एरर्स दिखना शुरू हो गया, नेम रिक्वायर्ड, ईमेल रिक्वायर्ड और डेजिग्नेशन रिक्वायर्ड, ठीक है। एक तो ये ऑन चेंज पे एरर अपने को शो कर रहा है, ठीक है। इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, फिर से ब्लैंक हो गया। और अभी मैं कोई चीज़ पे टच करता हूँ और बाहर आता हूँ तब ये एरर शो करता है कि नेम रिक्वायर्ड है, ईमेल रिक्वायर्ड है और डेजिग्नेशन रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो एक तो हो गया ये ऑन चेंज पे जो हमने चेंज किया था, एक हो गया ये ऑन ब्लर पे जब हम क्लिक करते हैं और बाहर क्लिक करते हैं तब, और तीसरा हम देखेंगे कि कब होता है, ठीक है। सो एक बार मैं इसको निकाल देता हूँ, सबमिट करूँगा तभी ये name required, email required, designation required, तो ऑन सबमिट पे भी ये हमको दिखा रहा है, ठीक है। तो ये तीनों जगह पे हमको ये फॉर्म एरर्स देखने को मिल जाएंगे। सो हम पहले जो दो चीज़ है जहाँ पर ये ऑन चेंज है और ऑन ब्लर है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं जब हम उसको एरर शो नहीं करवा सकते। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं बेसिक फॉर्म में जाता हूँ और हमको रोकना है ऑन चेंज पे, तो यहाँ पर एक मेथड है जो कि हम पास करेंगे। यहाँ पर मैं लिखूँगा validate on sorry validate validate on change और इसको हम फॉल्स कर देंगे, ठीक है। इसको मैं सेव करूँगा और अभी हम चेक करेंगे ऑन चेंज पे क्या होता है। एक बार रिफ़्रेश कर देता हूँ, ठीक है। पहली बार तो ये दिखेगा, अभी मैं कुछ चेंज करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ देख देख रहा दिख रहा होगा आपको, यहाँ आपको दिख रहा होगा कि ये ब्लैंक है। पहले ऑन चेंज पे रिक्वायर्ड आ रहा था, राइट, बट अब नहीं आता है, ठीक है। और सेम उसी तरीके से हमको और एक मेथड है ऑन ब्लर का, सो वैलिडेट ऑन ब्लर, और इसको भी हम फॉल्स कर देंगे, सेव करेंगे और चलेंगे ब्राउज़र पे, ठीक है। इसको एक बार रिफ़्रेश करते हैं तो अभी ब्लैंक आ रहा है। जैसे मैं यहाँ पर टाइप करूँगा तो कुछ नहीं आ रहा है, बाहर टच किया तो भी ये ब्लैंक आ रहा है। सो मतलब ऑन चेंज पे भी हमने इसको कंट्रोल कर लिया।
एरर मत शो करना, और इसके ऑन ब्लर पे भी हमने कंट्रोल कर लिया, बट ऑन सबमिट पे हम नहीं कर सकते, वो तो दिखेगा ही। सो ये डिपेंड करता है सिचुएशन पे, आपको क्या सिचुएशन में एरर्स दिखाने हैं, ऑन चेंज पे दिखाने हैं कि नहीं, ऑन ब्लर पे दिखाने हैं कि नहीं। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि हमको कहाँ पर एरर शो कराना है। सो इस वीडियो का मकसद यही था कि आपको मैं दिखाऊँ कि ये कहाँ पर पॉसिबल है। सो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.